नमस्कार नमेत्रों, ITI in e-learning program अंतर गत्त हुँ, मेहुल इनमेशन दर खाट सुरिया, supervisor instructor, ITI धोलेरा, आज रोज आपनो स्वागत करूछु, आजे आपडे ITI द्वरा चालता, computer group ना topic, dynamically create webpages in HTML using JavaScript नो आजे आपने उतमने तालिम्सम मार्क दर्शन आपिश, कि जे JavaScript नो जे मूड उद्देश्य छे, कि सेना माटे JavaScript बनावा मा आवी छे, HTML मा आपड़े स्टेटिक वेबसाइट बनावी शकिया छे, पड़ुकत यहने dynamically बनावी होई, तो यहने माटे सू-सू जुरूरियात और पर छे, EATV आपड़े आजे शिक्खवाना आची, तो मित्रो, तेर सुध्य आपड़े वाद किता, कि पड़े डोक्यूमेंट बजेक्ट मोडल, तो यह डोक्यूमेंट बजेक्ट मोडल, शू होई छे, कि पड़े ए HTML छे, ए DOCMN पूड़ेक्त मोडल उपर आधारीच जैने आपड़े CSS तरीखे ओडखिया चीह है आने आ बोड़ी नी यंदर डिन नी यंदर आपड़े लगवामा आवच्छे स्क्रिप्ट कि जैस्क्रिप्ट आपड़े जावा स्क्रिप्ट तरीखे उप्योग करिया चीह तो है आपड़े आगड़ चोहिए आ वेल्यू छे हहलो ट्रेश येन्ने चेंज करिये ने एक computer science portal for Copa एए आपड़े शे तो एकली रित गरिशे के यह है आपड़े जोईए शेटे जोओं मेतरू आपड़े यंहां जोए शे, कि पेरेग्राफ माँ अब्धेल्यू आपी थी, ॐँ वेल्यू elsewhere ओती हेलो ट्रेणिस कोपाण नीच्य, कि हेलो ट्रेनिस क्य एड प्रिंट3 ने आ हो जोए अपड़े यहां जर्ए रन केरो त्यारे वेल्यु चेंज थेगे यह रन टाइम बागी पेलायने वेल्यु सुआ त्य आपड़े जोई यह तो आपड़े जोई सक्या शेए मैं कोड़ने कॉमेंट कर दी शे यह अब यह अथे रन टाइम में नहीं बतावे જો મેરો કોડને આપડે કોમેન્ટ ઘિરો એહેલીલે આપડે જોઈ શક્ગીય છીએ अब या get element by id, तो किभा geeks id कोणा मा छे, geeks id छा paragraph मा छे, तो यह paragraph नी अंदर inner html मा, एकले html नी अंदर, यह यह value छू छे, किभा यह value छे hello trainees, जर यह value assign करिया छे नभी value, तो यह नभी value छिद्धी assign थाई जाछे, सेव कर दोशे, comment data वी दिधी छे, हाँ यहाने run करिया छे, forever, तो मैं जो value change थाई गई, get element by id नो use करिने, कई रिते value change थाई, यह जोई, हजी एक भी जूँदर ना आपड़े जोई जोई है, आपड़े, get element by id नो उप्योग करिने, के एक alert box छे, यह पपड़े जोई, तो यह आपड़े जोई, get element by id नो उप्योग करिने, आपड़े कर्शु, त्यारे टाइटल ने यह उपर आपड़े बता से, हमें आपड़े एक h1 टेग लिदेली से, यहने आपड़े जोई, computer operator and programming assistant, यहने value से, के नेंदर यह थाई, print, आछे input tag, input tag ने आपड़े टाइप आपड़े चारे पन आपड़े इने submit उपर click कर्शु, त्यारे एक event जन्रेट था शे, इए event अशे click function ने call कर्शे, click function ने call करिया बाद आपड़े डोम नी मार्फ आते, इए element जिये अशे, element नो id आपड़े h1 टेग नो id चे, pera1, pera1 मा style छे, style मा color छे, जे आ computer operator and programming assistant नो छे color set कर्देशे, अपड़े याँ जे value आपी छे, बरोबस ये value नो set color कर्देशे, आन्ने एक window alert अपने pop-up थाशे, कि अपड़े color छे, change थाई जो छे, आपड़े ब्लेक color माँ छे, print थे यालो छे, computer operator and programming assistant, छेरवा submit उप्रे क्लिक करिश, त्या रहे हो जो color change, आन्ने color change थाई ज validation साइट मा ना होई, तो एमा घणिवार एव भने, कि cyber security नो issue उभो थाई, अन्ने कोई पन तमारो जे data छे, manipulate थाई, कि अपछे data छे, delete थाई, डेटा छे नी चोरी थाई, गम्मे ते थावान शक्केता रहेली छे, अपड़े कोई पन वस्तु जारे, आपड़े कोई पन data, क कोई पन input लेता होई, यूजर पासे थी, तो ए data बरोबर छे, तो ए चेक करवा माटे आपड़े वेलिडेशन नी खास जरूरी रहेली छे, जो वेलिडेशन नो होए, तो एनो गेरलाब्बन खणों छे, तो आहिया आपड़े एक simple आपड़े entry form लिदू छे, टाइटल नू उपर क्लिक करीन, आपड़े पछी, जारे submit बुटन उपर क्लिक कर्छे, त्यारे validation function छेने call करवानू छे, आनने बाकी नो जे data छे आपड़े आ डेमो टेग माँ बताव छे, बाकी ये ये डेटा जे आना entry करेली छे, ये शाचों छे के खोटों छे, अवे आपड़ेशन फ payment by id थी आपड़ा यह वेल्यू लेशू पच्छे ए वेल्यू ने आपड़ा चेक करशू आ एक नो इन बिल्ट फंक्षन छे जावास्क्रिप नू इस नॉट अनॉट अनॉबर चे परसंटेज नी बनले कोई मानो कि X Y Z कोई F A Z वेल्यू नाखी होई तो आपड़ा ही चेक कर ने इन कोपा अनॉट जो एन ही करता अलक कंडिशन है कि अपड़ा टका करता वदारे मार कर्शे तमारे तो पची तमना एक नूअ पोपप छे ए आवशे यपाई से लेक्टेड वेल्कम टू कोपा ए छे ए पोपप तरीके नहीं आवे परंतु आपड़े जे जे टाइटल छे ए पन आवी गेलू छे आने बटन आ जे बटन छे सब्मीट बटन ए बटन पन आवी गेलू छे आपने आपने तरत कही दिदू छे कि बटन आजे में पोपी लेखु छे ए नंबर न थी बटन इस नंबर आ कंडिशन ट्रू थाई छे आ कंडिशन कंडिशन ट्रू थाई चया है अपने ओर ओर आपर सब्सक्राइएक help नीक अपन %. स्टेट्मेंट ट्रू थाई जिए आखु स्टेट्मेंट ट्रू एल्ले आ विंडो एलेट आपणने पोपप करवा मारल छे आपड़े वीजो कोई डेटा लही है अवे आ नाखीने आपड़े चेक करिये के सूछे आजे 23,60 गरता नाना चे वळी पाच्छी आपड़े आजे कंडिशन चे ट्रू थाई आखी कंडिशन ट्रू थाई गिलेचे इफ स्टेट्मेंट नी इफ स्टेट्मेंट चे एक कोल करशे आणने इफ आगल जे विंडो एलेट चे पोपप थाशे नोट चिलेक्टेड इन को पाँ आँ वेरियबल थी आपड़े एकस वेरियबल थी जे वेल्यू ली थी शे बरबर से ये वेल्यू आपड़े अपने या 23,60 म मढ़ी गेली शे अगे वो साची वेल्यू नाखी ने चेक करिश चारे में सब्मीट आप हूचारे आबनने अकंडिशन छे खोटी थाई ए एल्स्टेत्मेंट मा लखेलो छे के बैए अपड़े आएडी जे डेमो छे आँ डेमो आएडी ने पकड़ बर्बर से ये डेमो आईडी ने फाइंड करिने इनरेच टेमेल मा के आवेल्यू प्रिंट करावानी छे इनरेच टेमेल अगला या जे वस्तो आपने या आपड़े हाजे छे हमा आपड़े इनरेच टेमेल मा को एक पेल थी टे डिवीजन आपेलू छे डिवीजन नियंदरेनी वेल्यू आपेली छे के बैए धीस विल चेंज आएक सिंपल वेल्यू छे हमें आपड़े बदल वी छे आपड़े आपड़े आप्रिंट करू छे कोई पन वीजिय वेल्यू प्रिंट करवी छे किपाई चेंज यूजिंग इनरेच टेमेल तो एक कई रिते थाए येनो आपड़े याँ डेमो छे आपड़े सव थे पलाशू करू एक डिविजन लिधू छे डिविजन टेब ने अंदर आपड़े येका दिस विल चेंज आने ये निचे एक बटन छे याँ बटन छे ये बटन छे ये ये ने अंदर आपड़े ओन क्लिक इवेंट आपेली छे चेंज इट आपड़े ये डिवेंट फोपर आँचेंज़ इट फ़ंक्शन खॉल थाषे इज आवरस्क्रिप्टन फ़ंक्शन छे एने ये यंदर आपड़े कोड़ करेलो छे के जै आईड नूँ एलिमेंट टेस्ट छे ते टेस्ट मेंमा जेनी वेल्यू छे इनर फ्नल ये print थाशे, साथे साथे रमने, आपड़े करी जोए practical, जे file छे, file name, आपड़े जोशु हुँए, inner HTML, जो, by default value सुँ होथी, division मा, ID test छे, ये बाई, this will change, आने ये निचे आपड़े लुच्छे जे button, तो ये button छे, ये button मा, आपड़े click कर्शु, ये ले change it, event छे, ये call थाशे, बरबर, आ event ये अंदर, जे document.getElementByIdTest, ये .innerHTML, येनी जे value छे, by default छे, this will change, आपड़े आपड़े चेंग थाई जाशे, आने नभी value जे आपड़े जे assign करी छे, आपड़े जोई से कोछ, जे नभी value थी change using innerHTML, तो ये आपड़े कोई पड़े method थी, element छे add कर ये एक रते करी छे कहने, ये आपड़े जोई है, आमित्रो अत्यर होदे तो आपड़े जोई है, जे value अती ये आपड़े change करी, पना आवे तो कोई निया tag के, tab क्यो कई छे, नहीं, आपड़े एड़े जोई है, तो ये ले आपड़े जोई है, by default आपड़े जे program छे, ये म आपने प्रोग्राम करेलू छे जारे आपड़े बटन छे बटन उपर क्लिक करशू एटले create छे इवेंट एक कॉल थासे एटले function create छे शू करशे कि आपड़े यह document.createElement आज यह DOM छे, DOM नुए by default function छे कि आपड़े कोई नवववव element यहले कि नवी HTML निटेग create करवी छे तो यहने आपड़े यहां variable मा store कर आवड़े यह नूँँड नाम जे आपड़े आपड़े पूछे कि है अपरे h1 टेग छे प्रेंट करवी छे तो h1 टेग आपड़े आपड़े दीदू छे अवे h1 टेक छे, text content छे यहनु attribute छे, आमा text content शू राखुँछे, तो किभाई new heading, ओके तो आवस्तु छे print छे, अवे यहना attribute छे set करूँ पर से, तो आपड़ा है आपेलो छे class, आने note, class आने note आपियो छे आपड़े, आपड़े, आ जे attribute छे, यहना set करदे छे, आन ये value पर छ आपने प्रिंट थे ने बतावे, आपने जो शेके छे मित्रों या, कि अत्तिरे आपड़े, आपने by default create heading जा पेलो छे, बरबर बिजी कोई पन वस्तु आपने बताती नथी, आ नियू heading छे आपने तिरे बताती नथी, आवे जारे पन आनियू परू click करीश, त्यार सू था यह है जे आ new heading वालु छे, आप code छे आप फंक्षिन छे आख रहां थे new heading वालु जे tag छे h1 tag आडोम नियंदर append थाई जाए, जो आपने बताई रही हुँछे, कि जारे पन click के रहु तेरे आ आ फंक्षिन आखु कोई थाई जियू, आप body नियंदर जाए एनू body part छे HTML ना, यह अंदर आ प्रिंट था ही रही हुशे जो यह लिवार पन क्लिक कर रहे छे लिवार प्रिंट था तो अमित्रो आ रिते आपड़े HTML मा जावास्क्रिप्ट नो उप्योग करें डायनेमीकली रिते आपड़े आवी रिते बनावी चकिये छे अमित्रो आपड़े जो यू एखली मत्र माहीती छे एद प्रदर्शृत थायी शे पड़न्त यान उपर कोई आगल कार्य थतु न थी आपड़े जार जावास्क्रिप्ट थी उप्योग करें अपने लिए व्रस्तु छे ए डायनेमेकल वेबसाइट छे एपन बनावी शेकिये छे तो मित्रो आजे आपड़ा शीख्या के जावास्क्रेप्नी मदद थी कि HTML माँ डायनेमेकली वेबसाइट छे बनावी शेकिये खाई वाशा राको छो कि आवस्तु तमने समझाणी आशे बरबर चे आनो उप्योग तमें तमारा कोपा ट्रेड ना पर्टीकल अंतर्गत उप्योग कर शो यह वाशा राको छो आभार